प्रक्रण तेर खास अदालत नंबर 84 जडपी अदालती कारेवाही नो प्रबंद करवाना उद्देश थी राज्यसरकार वड़ी अदालत ना मुख्य नाय अधीश नी अनुमती थी अधीसूचना द्वारा दरेक जिल्ला माटे आकाइदा हेटल अपराधिक कारेवाही चलाववा सेशन कोड इटले के जि खास अदालत तरीके मुकर्रर करशे नंबर 85 नुम पहलू राज्यसरकार दरेक खास अधालत माटे अधीसूचना अद्वारा एवी अधालतों माँ स्पेशल पब्लिक प्रोसीक्यूटर इटले के खास सरकारी फौजदारी वकील तरीके केसोनी कारेवाही हाथ धर्वा जिवो सात करता ओचा नहीं इटला वर्ष्थी वकील तरीके ना व्यवसाय मां होई तेने पब्लिक प्रोसीक्यूटर सरकारी फौजदारी वकील मुकर्रर करशे अथवा वकीलनी निम्णुक करशे पंच्याशी नूबीजू प्रक्रण चौद विकलांगता धरावती व्यक्तियो माटेनी राष्ट्रिय निधी नंबर छाशी नूब पहलू विकलांगता धरावती व्यक्तियो माटे राष्ट्रिय निधी एटलेके नाना की यह भंडोलना नाम थी एक निधीनी रचना करवामा आवशे जेमा नीचे मुझब नाना जमा करवामा आवशे ए तारिक अग्यार अगस्ट ओगुणिसो त्याशी नी अधिसुचना अक्रमांग S.O.O. 533E थी रच्वामा आवेल विकलांग व्यक्तियो माटे नी निधी अने Charitable Endowment Act इतले के सखावती थापन दान अधिनियम अधार सो नेव हेठल तारिक 21 नवेंबर 2006 नी अधिसुचना क्रमांग त्रीस डैश त्राण अबलिक 2004 डैश डी डी आई आई थी रच्वामा आवेल विकलांगता धरहावती व्यक्तियो ना सशक्ति करन माटे ना ट्रस्ट फंड हेठल उपलब्द तमाम रकम बी नामदार सर्वोच अधालत मा सिविल अपिल क्रमांग चेंतालिस पंचावन अने बाववन अधार अबलिक बेहजार अनवय तारिक शोड एप्रिल बेहजार चौदना चुकादाना अमली करन संदर भे बैंको कॉर्पोरेशन नानाकिय संस्थाव द्वारा चुकववा पात्र तमाम रकम् C. अनुदान, भेट स्वगादो, दान, सक्खावत, वार्साईदान अत्वा हस्तान तरन द्वारा मलती तमाम रकम् D. सहायित, अनुदान, सहित, केंद्र सरकार पासे थी मलती तमाम रकम् E. केंद्र सरकार नक्की करे ते अन्य स्त्रोत माथी तमाम रकम् 6. बिजु विकलांगता धरावती व्यक्तियों माटे नी निधिनों उप्योग अने संचालन निर्धारित करवामा आवे ते पद्धती थी करवामा आवशे नंबर सत्याशी नू पहलू निर्धारित कर्या मुजबना अन्य पत्रको तैयार करशे सत्याशी नू बिजु निधिना हिसाबोनू अन्यवेशन इटलेके ओडिट भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक द्वारा तेमने निर्धारित करेल समयांतरे करवामा आवशे अने आवा अन्यवेशनना सम्मंदमा तेमना द्वारा करवामा आवतो कोईपण खर्च भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक ने निधिना नाना माथी चुकववा पात्र रहशे त्री जुब भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक अने तेमना द्वारा निधिना हिसाबोना अन्यवेशनना सम्मंदमा निम्वामा आवेल कोईपण व्यक्तियोंने आवा अन्यवेशन आवडिटना सम्मंदमा एटलाज अधिकारो विशेश अधिकारो अने सत्ताओ रहशे जे भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक ने सरकारी हिसाबोना अन्यवेशन ना सम्मंदमा होई चे अने खास करिने तेनने हिसाबी पत्रको सम्मंदित रसीदो इटलेके वाउचर्स अने अन्यदस्ता वेजो तेमज कागलो नी मागणी तथा निधी नी कचेरियो माथी कोईनी पण तपास करवाना अधिकारो रहशे चोथु भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक के तेमना द्वारा आ संबंधे निमवामा आवेल अन्य कोईपन व्यक्ति द्वारा प्रमानित करवामा आवेल निधीना हिसाबो अने ते पर ना अन्यवेशन एहवाल केंद्र सरकार द्वारा एक साथे संसर्दना दरेक गुरुह समक्ष मुक्वामा आवशे प्रक्रण पंदर विकलांगता धरावती व्यक्तियों माटेनी राज्य निधी अठ्याशीनू पहलु केंद्र सरकार निर्धारित करे ते मुझब राज्य सरकार द्वारा विकलांगता धरावती व्यक्तियों माटे नी राज्य निधी ना नाम थी एक निधी नी रचना करवामा आवशे अठ्याशिनु बीजु विकलांगता धरावती व्यक्तियों माटे नी राज्य निधी नो उप्योग अने संचालन राज्य सरकार निर्धारित करे ते पद्धति थी करवामा आवशे अठ्याशिनु त्रीजु दरेक राज्य सरकार राज्य निधी माटे योग्य हिसाबो अने संबंधित अन्य रेकोर्ज नी जानावणी करशे अने आवक अने खर्चना हिसाबो सहित भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक ना परामर्षन मा निर्धारित कर्या मुझबना अन्य पत्रको तैयार करशे अठ्याशी नूँ चोथू राज्य निधी ना हिसाबो नू अडिट भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक द्वारा तैमने निर्धारित करेल समयांतरे करवामा आवशे अने आवा अन्वेशन ना सम्मंद मा तैमना द्वारा करवामा आवतो कोईपण खर्च भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक ने राज्य निधीना नाना मा थी चुकववा पातर रहेशे अठ्याशिनू पाच्मू भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक अने तैमना द्वारा राज्य निधीना हिसाबोना अन्वेशन एटलेके ओडिट ना सम्मंद मा निमवामा आवेल अन्यकोईपण व्यक्तियों ने आवा ओडिट ना सम्मंद मा एटलाज अधिकारो विशेशा अधिकारो अने सत्ताओ रह्षे जे भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक ने सरकारी हिसाबोना अन्वेशन ना सम्मंद मा होईजे अने खास करिने तेमने हिसाबी, पत्रको, पाउचर्स अने अन्यदस्ता वेजो तेम अज कागलोनी मागनी तथा निध ही नी कचेरियो माथी कोई नी पण तपास करवाना अधिकारो रह्षे अठ्याशिनू छट्टू भारतना नियंत्रक अने महालेखा परिक्षक के तेमना द्वारा आ सम्मंधे निमवामा आवेल अन्य कोईपन व्यक्ति द्वारा प्रमानित करवामा आवेल राज्यनिदिन हिसाब schöne 105. अने ते परना अन्यवेशण एहवाल राज्यसरकर द्वारा जैंश्याँ विधानमंडल वे ग्रुहुयू नू बनेलू होई त्यां डरेक ग्रुह समक्ष अथवा जैंश्याँ आ विधानमंडल एक ग्रुहुनू बनेलू होई त्यां एक ग्रुहुidd अभु Si गुणा अने दंड नंबर ने व्याशे कोईपण व्यक्ति जे आ अधिनियमनी जोगवाईयो नो अथवाते हेठळ बनावामा आवेल नियमोनो भंग करे छे तो तेनू प्रथम उल्नंगन दंड सहित सजापात्र बन शे चे रूपिया दस हजार सुधी वदिशक्षे अन त्यार पचिनू उल्नंगन दंड सहित रूपिया पचास हदार थी ओचु नहीं एटलू रेशे चे रूपिया पांच लाग सुधी वदिशक्षे नंबर ने वनू पहलू ज्या कंपणी द्वारा आ काइडा हिठल गुनो आचरावमा आवे त्यां गुनाना समय कार्यभार संभालती हती अने ते माटे कंपणीनू कामकाज चलाववा कंपणीने जवाबदार हती ते दरेक व्यक्तिव प्रांत कंपणीने पन गुना माटे दोशित गणवामा आवशे अने तेनी सामे आगलनी कार्यभाही चलाववा अने तद अनुसार सजा मिलववा जवाबदार रहे शे परन्तु आ पेटा खंड मा इमी कोई व्यक्ति ने आ काईदा हे ठल कोई पन सजा मिलववा जवाबदार लेखवामा आवशे नहीं जो व्यक्ति एम साबित करे छे के गुनो तेनी जान बहर आचरवामा आववो हतो अथवा तो तेने आ गुनाने रोकवा माटे जरूरी तमाम ततपरता दाखवी हती नेवनु बिजु पेटा खंड एक मां कोई बाबत समायल होए तो पन ज्यान आ काईदा हे ठल गुनो कंपनी द्वारा आचरवामा आववो छे अनि ए साबित थाए छे के गुनो कंपनी ना कोई डिरेक्टर मेनेजर सेक्रेटरी के अन्य कोई अधिकारी ना पक्षे सम्मती के दूरलक्ष के मुक्र सम्बंती अथ्वा तो कोई बेदर कारी ना परिणाम स्वरूप आचरायो छे तो आववा डिरेक्टर मेनेजर सेक्रेटरी के अन्य कोई अधिकारी ने पन गुना माटे दोशित गणवामा मा आवशे अने त्यवनी सामे आगलनी कारेवाही चलाववा अने तद अनुसार सजा मिलववा जवाबदार रहेशे उदाहरन रूपे अ, कम्पनी एटले के कोई पन कॉर्परेट संस्था जमा पेडी अथवा व्यक्तिवना अन्य कोई मंडलों नो समावेश थाए जे बी, पेडी ना संबंध मा डिरेक्टर एटले के पेडी मा भागिदार नंबर एकाण। कोई पन व्यक्ति बेंचमार्क विकलांगता धरावती व्यक्तियों माटे नी सुविधाओ छलक अपट पूर्वक दगाथी मिलवेचे अथवा ते रिते मिलववानों प्रहत्न करे छे तो ते निश्चित मुदत माटे सजाने पात्र बन छे जे बे वर्ष सुधी वधिशक्षे अथवा दंड जे एक लाक रुप्या सुधी वधिशक्षे अथवा ते बनने नंबर बानू कोईपण व्यक्ति ए लोकोनी नजरे पड़े वा कोईपण स्थळे विकलांगता धरावती व्यक्तिनू इरादा पूर्वक अपमान करें अथवा अपमानित करवाना आशय थी धाक दमकिया पे बी विकलांगता धरावती व्यक्ति पर तेने अपमानित करवाना इरादा थी हुमलो करें अथवा बढ़ जबरी करवाना परहत न करें अथवा विकलांगता धरावती महिलानी शालिनता पर अत्याचार करें सी जे वास्थविक्रिते विकलांगता धरावती व्यक्तिनी जवाबदारी अने तेना उपर नियंत्रन धरावे छे अने स्वेच्छा पूर्वक के जानी जोईने तेने के तेनीने खोराक अने प्रवाही पदार्थो आपवनों इनकार करें छे डी विकलांगता धरावता बालक अथ्वा स्त्रीनी इच्छा पर आधिपत्य धरावता होवाने स्थितिमा होय अने ए स्थितिनों उप्योग तेनु जातिय शोशंकरवा माटे करती होय इ विकलांगता धरावती व्यक्तिना कोई पण शारिरिक अंगो के ज्ञानी इंद्रियो अथ्वा अन्य कोई सहायक साधनों नो उप्योग करीने स्वेच्छा पूर्वक इजा करे नुक्सान पहुँचारे अथ्वा अवरोधे एफ विकलांगता ना केटलाग जटिल केसो मां के ज्यां रजिस्टर्ड तबीवी व्यवसाईक ना मते तेमज विकलांगता धरावती स्त्रीना वालियों नी सम्मती थी काईदेसर गर्भपात माटे तबीवी प्रक्रिया करवा मां आवे छे ते सिवाए विकलांगता धरावती महिला पर तेनी स्पष्ट सम्मती विना कोई पाण तबीवी प्रक्रिया करवा मां आवे हाथ दर्वा मां आवे अथवा निर्देशित करवा मां आवे जेनाथी गर्भपात नी स्थिती सर्जाय छे के तीवी स्थिती सर्जवानी संभावना रहे छे ते व्यक्ती निष्चित मुद्धत माटे सजापात्र बन्छे चे छो मास्थी ओची नहीं एटली हशे परंतु तेने दंड सहित पांच वर्ष सुधी वधारी शकाशे नंबर त्राणू कोई पण व्यक्ती पत्रकों हिसाबों अथ्वा अन्य कोई दस्तावे जो रजुकरावमा निष्फळ जाए छे अथ्वा कोई निवेदन के महिती विगतो जे आ अधिनियम अथ्वा अन्य कोई आदेश के तेहेठ्र आब्पामा आवेल निरदेशो अनुसार रजु करवामा के पूरी पाळवा अथ्वा आ अधिनियम अथ्वा अन्य कोई आदेश के ते हेठ्ळ आप्पामा आवेल निर्देशोनों अमल करता प्रश्णोना जवाब आप्पा बंधायल छे तो ते दंड साथे सजापात्र बन छे जे दरेक अपरादना संद्रभ मा रुपिया 25,000 सुधी वधी शके चे अने सतत मिश्फळता के इनकार ना संजोगो मा वधारानों दंड के दंड नी सजा फटकार यानी असल तारिक पची सतत मिश्फळता के इनकार माटे प्रति दिन रुपिया 1000 सुधी वधी शक्षे कोई पन अदालत आ प्रक्रण हेठल यथा योग्य सरकार ना कर्मचारी द्वारा गुनु आचरवामा आयोचे एवा आरोपित गुनाने ध्यानमा लेशे नहीं सिवाए के यथा योग्य सरकार द्वारा अगाव थी मंजुरी लेवामा आवी होई अथवा सम्मंद मां तेमना द्वारा अधिकृत अधिकारी द्वारा परियाद दाखल कर्मचारामा आवी होई बने छे त्यारे जेते समय अमलमा रहेल अन्य कोई काईदामा कोई बाबत समायल होई तेम छता आवा गुनामा दोशिट जणायल गुनेगार फक्त एवा अधिनियम हेठल अज सजापातर बन छे जे अधिक्तम मात्रामा सजानी जोगवाई करे छे क्रण सत्तर प्रक्रेरण नंबर छन्नू आ अधिनियमनी जोगवाईयो ए जे ते समय अमलमा रहेल अन्य काईदानी जोगवाईयो नो पनादर के अवगणना नथी पन ते उपरांत रहशे नंबर सत्तानू आ अधिनियमके ते हेठल बनावेल नियमो हेठल शुद्ध बुद्धि पूर्वक के ए आशय थी करेल कोईपण बाबत माते, कोईपण दावो, फर्याद के अन्य कोई कानूनी कारेवाही यथा योग्य सरकार अथ्वा यथा योग्य सरकार नो कोई अधि अधिकारी अथ्वा चीफ कमिश्णर के राज्य कमिश्णर नी कचरी नो कोई अधिकारी के कर्मचारी नी विरुद्मा रहशे नहीं नंबर 58 नुँ पहलू आ अधिन्यमनी जोगवाईयों नो अमल कर्वा मां कोई अडचन के मुश्केली उभी थाय तो केंद्र सरकार आदेश्ती सत्तावार गैजेट मां प्रकाशित करीने आ अधिन्यमनी जोगवाईयों साथे असंगत न होई एवी जोगवाईयों कर्शे के निर्देशो आपशे जे आवे मुश्केली दूर करवा जरुरी के योग्य जणाये। परंतु आ अधिनियमना प्रारंब नी तारिक थी बे वर्ष पुरा थया पची आ खंड हेठल आवा कोई आदेश करवामा आवशे नहीं। अठाणूनु बिजु। आ खंड हेठल करवामा आवेल दरेक आदेश ते बहार पाडवामा आवे ते पची शक्य बने तेटला जल्दी संसदना दरेक गुरु समक्ष मुक्वामा आवशे। नंबर 9 नू पहलू। यथा योग्य सरका द्वारा जे अन्य कोई रिते करवामा आवेल भला मणों। अंगे जो केंद्र सरकार ने खातरी थाय के ते आम करवू जरूरीरी के योग्य छे तो ते अधिसूचना द्वारा अनू सुची माँ सुधारो करशे औने आवी अधिसूचना बहार पाडवामा आवे ते आर्थीज। अनुस्सूचित मा तद अनुसार सुधारो करवामा आवेल छे M मानिलेवामा आवशे नववाणूनु बीजु आवि दरेक अधिसूच ना ते बहार पाडवामा आवे ते पछी शक्य बने इटला जल्दी संसद ना दरेक गुरू समक्ष मुकवामा आवशे नंबर सो नुँ पहलू केंद्र सरकार अधिसूच ना द्वारा अगावना प्रकाशननी शरतोंने आधीन आ अधिनियमनी जोगवायोने अमलमा मुकवा नियमो बनावी शक्षे सो नु बिजु खास करीने आगल उल्लेक करेल सत्ता अधिकारोना सामान्य दिरूपणना पूर्वाह ग्रविना आ नियमो नीचे ना माथी तमाम अथ्वा अमुक बावतोनो प्रबंद करी शक्षे ए खंड 6 ना पेटा खंड 2 हेठर विकलांग ता पर संशोधन माटेनी कमिटी रचवा माटेनी रीट बी खंड न एक्विस्ना पेटा खंड एक हेठर समान तक्नी निती जहर करवानी रीट C. खंड 22 ना पेटा खंड एक हेठर दरेक संस्थान द्वारा रेकोर्ड निभावानी रीट C. खंड 22 ना पेटा खंड एक हेठर दरेक संस्थान द्वारा रेकोर्ड निभावानी रीट D. खंड 23 ना पेटा खंड 3 हेठर लोक फरियाद निभारण कचेरी माटे फरियादोनु रडिष्टर निभावानी रीट E. खंड 36 हेठर संस्थान वे खास रोजगार कचेरी ने माहिती अने प्रत्युतर पुरा पाडवानी रीट F. खंड 38 ना पेटा खंड 2 हेठर मुल्यांकन बौड नी रचना अने पेटा खंड 3 हेठर मुल्यांकन बौड द्वारा करवाना मुल्यांकन नी रीट G. विकलांगता धरावती व्यक्तियों माटे खंड 40 हेठर सुलबताना धोरणों स्थापित करवाना नियमू H. खंड 58 ना पेटा खंड 1 हेठर विकलांगतानों प्रावपत्र मिलवा अरजी करवानी रीट H. अने पेटा खंड 2 हेठर विकलांगताना प्रावपत्र नों नमुनों H. खंड 61 ना पेटा खंड 6 हेठर केंद्रिय सलहकार बौड ना नियुक्त सब्व्यों ने चुकवाना बत्था H. खंड 64 हेठर केंद्रिय सलहकार बौड नी बैठक मां कामकाजना व्यवारों नी कारियरीती मांटेना नियमों K. खंड चुम्मोतिर ना पेटा खंड 4 हेठर चीफ कमिश्नर अने कमिश्नर ना पगारो अने बत्था अने सिवाना अन्यनियमों K. खंड चुम्मोतिर ना पेटा खंड 7 हेठर चीफ कमिश्नर नी कचेरीना अधिकारियों अने अन्यकर्मचारियों ना पगारो भत्था अने सिवाना अन्यनियमों M. खंड चुम्मोतिर ना पेटा खंड 8 हेठर सलाकार समितिनी रचना अन्य निश्नातों नियमों M. खंड इठ्योतिर ना पेटा खंड 3 हेठर चीफ कमिश्नर द्वारा रजु करवाना M. वार्षिक एहवालों नो ढाचो रीत अने तेमा सामेल करवानी भीगतो M. खंड 6 ना पेटा खंड 2 हेठर निदिना नाना ना उप्योग अने संचालन नी पद्धती अने कार्य दिती P. खंड सत्याशी ना पेटा खंड 1 हेठर निदिना इसावो तया करवा माटेना पत्रक 100 नो त्रीजु आ अधिनियम हेठल बनावयाईल दरेक नियम ते बनी गया पछी तरतज संसदना दरेक क्रुह समक्ष सत्र चालू होई त्यारेकुल 30 दिवसना समय गाला माटे मुकवामा आवशे जे 1 अथवा 2 के वधूसलंग सत्रो ना बनी शक्षे अने जो सत्र पूरू था आय तो त्यार पछी ना सत्रमा तरतज अथवा तो आगल जनावयू तेम क्रमानू सार सत्रमा सत्र बनने गुरुहो सो नू त्रीजू आ अधीनियम हिटल बनावायल दरेक नियम ते बनी गया पची तरतज सांसदना दरेक गुरु समक्ष सत्र चालू होई त्यारेकुल 30 दिवसना समय गाला माटे मुकवामा आवशे जे एक अध्वा बे के वधू सलंग सत्रो ना बनी रहेशे जो सत्र पुरु थाए तो त्यार पची ना सत्रमा तरतज अध्वा तो आगल जडावयू तेम क्रमानू सार बनने गुरुहो नियमों मा कोई फिरफार करवा सम्मत थाए अथ्वा बनने गुरुहो सम्मत थाई जाए के नियमों बनाववा जो ये नहीं त्यार बाद संजोगों अनुसार नियमों फक्त तेना सुधारेला स्वरुप माज अमली रहेशे अथ्वा तेना कोई अमल नहीं थाए जेती करीने आवा कोई फिर फारो के अमान्यताने नियम हेठळ अगाव जे काई करेल छे तेनी काईले सर्ताने बाद आव्या विना रहेशे नंबर 101 राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा अगावना प्रकाशननी शर्तोंने आधीन आ अधिनियमना प्रारंबनी तारिक थी छो मास्थी मोडा नहीं इटला समयमा आ धिनियमनी जोगवा योने अमलमा मुकवा नियमो बनावी शक्षे 101 नू बिजू खासकरीने आगल उल्लेक करेल सत्ता धिकारोंना सामान्य निरूपणना पुर्वा ग्रहविना आ नियमो नीचे नामा थी तमाम अथ्वा अमुक बाबतोंनो प्रबंध करी शक्षे a. खंड 5 ना पेटा खंड 2 हेटल विकलांगता पर संचोधन माटे नी कमिटी रच्वा माटे नी रीत b. खंड 4 ना पेटा खंड 1 हेटल मरियादित जाबदारी वाला वाली ने सहाय करवानी रीत c. खंड 51 ना पेटा खंड 1 हेटल 9 निनु प्रहापत्र नी अरजिनो नमुनो d. खंड 51 ना पेटा खंड 3 हेटल 9 निनु प्रहापत्र मेलवा संसा द्वारा पूरी पढ़वानी सुविधाओ अने संतोश्वाना धोरनो E. खंड 51 पेटा खंड 4 हेठळ ना नौधनी ना प्रमापत्र ना काईदेश सर्ता त्यानों नमूनों तेनी साथ बीडवानी शर्तों अने नौधनी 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 प्रमापत्र जी, खंड 53 ना पेटा खंड 1 हिठळ करवानी अपील नों समय गाओ ह, खंड 11 ना पेटा खंड 1 हिठळ प्रमापत्र आपनार 17 धिकारी ना आदेश सामे अपील करवानों समय गाओ तेमज तेनी रीत अने पेटा खंड 2 हिठळ आवी अपील ना निकालनी रीत आई, खंड ना 67 पेटा खंड 6 हिठळ राज्य सलाकार बौड ना नियुक्त सब्व्योंने चुकवाना बत्था जे, खंड सित्तेर हिठळ राज्य सलाकार बौड नी बैठक मां कामकाज ना व्यवारों नी कार्यरीतों माटेना नियमों के, खंड बौटेर हिठळ जिल्ला कक्षानी समिती नी रचना अनेकारियों एल, खंड अग्णया इशिना पेटा खंड त्रों हिठळ राज्य कमिष्ण ना पगार भत्था ने सेवाना अन्यनियमों एम, एन, एम, खंड अग्णया इशिना पेटा खंड त्रों हिठळ राज्य कमिष्ण नी कचेरीना अधिकारियों अन्य कर्माचारियों ना पगारों भत्था ने सेवाना अन्यनियमों एन, खंड अग्णया इशिना पेटा खंड साथ हिठळ सलहकार समितीनी रचना अने निश्णा तोनी निम्णुक ओ, खंड त्याशिना पेटा खंड त्रों हिठळ राज्य कमिष्णर द्वारा रजु करवाना वार्षिक एहवालों नो धाचो रीत अन्य तेमा सामेल करवानी विगतो पी, खंड पंच्याशिना पेटा खंड बे हिठळ खास पब्लिक प्रोसीक्यूटर ने चुकवानी भी अने महेंतानू क्यूँ, खंड अठ्याशिना पेटा खंड एक हिठळ विकलांगता दरावती व्यक्तियों माटे नी राज्य निदिनी रचना करवानी रीत अने पेटा खंड बे हिठळ राज्य निदिना नाना उप्योगन संचालनी पद्धती अने कार्य रीती आर, खंड अठ्याशिना पेटा खंड त्रोण हिठळ विकलांगता दरावती व्यक्तियों माटे नी राज्य निदिना इसाबों तया करवा माटे ना पत्रक 101.30 आ अधिनियम हेटल बनावाईल दरेक नियम ते बनी गया पची तरत ज ज्यां राज्य विदान मंडल बे गुरू होनू बने लूँछे त्यां दरेक गुरू समक्ष अथ्वा ज्यां एक गुरू बने लूँछे त्यां एक गुरू समक्ष मुक्वामा आउशे नंबर 102, विकलांगता धरावती व्यक्तियों माटेनों अधिनियम, 1905 आ साथे परत खेंची लेवामा आवे छे 102 नू बीजु, पूर्वकतित अधिनियम परत खेंची लेवामा आवे छे, तो पन पूर्वकतित अधिनियम हेठल करवामा आवेल, कोई पन बाबत के लेवामा आवेल कोई पगला आ अधिनियम नी तद अनुरूप जोगवाईयों हिठल करवामा आवेल छे, के लेवामा आवेल छे, तेम मानी लेवामा आवशे। अनुसूची, खंड बेनी कलम Z, C, निर्दिष्ट विकलांगता, पेल्लू, शारेडिक विकलांगता, A, स्वगतिशील विकलांगता, इटले के, पूतानी जातना हलन्चलन साथे संकडायल विभिद प्रवुरूत्यों करवानी व्यक्तिनी असमर्थता, अने वातरोग संबंधी, अथ्वा चितातंत्र, अथ्वा बन्नेनी वेदनाने कारणे परिणमती, मानव, क्रिया, जे मा, ए, रक्तपीत मटी गयो होई एवी व्यक्ति, एटले के एवी व्यक्ति, जैने रक्तपीत मटी गयो छे, परंतु, नीचे ना माथी हजू पन पीडाए छे, एनू पहलू, हाथमा अथ्वा पगमा सम्वेदना गुमावी, उपरांत सम्वेदना गुमावी, औने आख, तेमज आखना पोपचानों लक्वो पन, तेमा कोई विक्रुती के खोड देखावी नहीं, बीजू, विक्रुती के खोड देखावी नहीं, लक्वो परंतु, सामान्य आर्थिक प्रव्रुत्ती माँ, जोडावा माटे, तेमने सक्षम बनावा, हाथ अने पगनू, परियाप्त हलन चलन, त्रीजू, अत्याधिक शारिरिक विक्रुती, उप्रांत धळती उम्मर के जैमने कोई आर्थिक उपारजनवाव यह साय करता रोके, अने रक्तपीत रोगमुक्त परिभाशानू अर्थ गटन एरिते करवानू रह्ष्य, बी, मगजनो लक्वो एटले के शरीरना हलन्चलन अने स्नायू ना पारस्परिक सुमेळ ने असर करती असाध्य मानसिक स्थितिना लक्षणों नो एक समू, जे, मगजना कोई एक के तेथी वधारे हिस्सा ओपर इजाओने कारणे बने छे। ये सामान्य रिते जन्म पहला दर्मियान के पछी तरत थती होई छे। सी, ठिंगना पणू के वामन्ता इटले के तबी बी के आनुमान्चिक अवस्था जेने कारणे पुक्त व्यक्तीनी उचाई 4.10 इच के तेना थी ओची रहे छे। डी, स्नायू किय विकारो इटले के वार्सागत स्नायू किय रोगना लक्षणों नो एक समू के जे मानव शरीरनू हलन्चलं करावता स्नायू ने नबला पाड़े छे। तेमज आ प्रकारने विविद विक्रूतियो धरावती व्यक्तीना जनीनों मा दो शयुक्त अने खुटती माहिती होई छे। जे तेमने तेमना स्वस्थ स्नायो माटे जरुरी प्रोटीननू निर्मा करता रोके छे। तेने वकरता जता अस्तितंत्रना स्नायो नी नबलाई स्नायो ना प्रोटीन मा खामी। पनस्नायो कोशने मास पेशी ना नाश तरीके उड़क्वामा आवेज। E. एसीड हुमलानो भोग बननार एटलेके व्यक्ती जेना पर एसीड के एवा कोई जलत पदार्थो फ्यकीने हिंसक हुमलो करवानों कारणे विक्रुत बनी गई छे। B. द्रष्टीनी खामी। A. अंधत्व एटले एवी अवदशा जेमा इलाज कराव्या पछी व्यक्ती नी स्थिती नीचे माथी कोई पन होई छे। B. द्रष्टीनों संपून अभाव। B. द्रष्टीनी तिक्ष्णता 3 x 60 करता ओची अथवा शक्य श्रेष्ठ खामी सुधार साथे सारी आखमा 10 x 200 स्नेलन करता ओची। 3. द्रष्टीक्षेत्रनी मर्यादा 10 दिगरी करता ओचा कौन ना छेडाओने जोडती। B. लोविजन एटले के एवी अवदशा जेमा व्यक्तीनी स्थिती नीचे माथी कोई होई शके। पहलू द्रष्टीनी तिक्ष्णता 6 x 18 थी वदू नहीं, अथवा 20 x 60 थी ओची, 3 x 60 सुधी, अथवा शक्य श्रेश्ट कामी सुधारा साथे सारी आँखमा 10 x 200. पहलू द्रष्टीनी तिक्ष्णता 6 x 18 थी वदू नहीं, अथवा 20 x 60 थी ओची, 3 x 60 सुधी, अथवा शक्य श्रेश्ट कामी सुधार साथे सारी आँखमा 10 x 200 स्नेलन सुधी, अथवा द्रष्टीक शेत्रनी मर्यादा 40 डिगरी करता ओचा कौन ना छेडाओने जोडती 10 डिगरी सुधी, c, स्रवण शक्तीनी खामी, a, बधिर, इटले के वाणीना आवर्तनमा बन्ने कानमा सित्तेर डेसिबल स्रवण शक्तीनी खामी धरावती व्यक्ती, b, भाग्येज साब्ली शक्तनार इटले के वाणीना आवर्तनमा बन्ने कानमा सिक्स्टी डेसिबल स्रवण शक्तीनी खामी धरावती व्यक्ती, d, वाणी अने भाषा किये विकलांगता एटले के स्वर्पेटी के वाचागात जेवी स्थितीमा उदभवती कायमी विकलांगता जे शारिरिक अंगों के ग्ण्यान तंतुवना कारण ने लिदे वाणी अने भाषा ना एक के वधु घटकोने प्रभावित करे छे, बिजु बवद्धिक विकलांगता जे ने बवद्धिक कारियो, तरकशक्ती, अध्ययन, समस्यानों निवारण, के अनुकुलित वर्तनुक जे रोजबरोजना कारियो, सामाजिक अने व्यवहारिक कौशल्यों सहित नो अवेश थाए छे, ते बन्नेमा नोध पात्र मरियादाओनी एक अवस्था द्वारा वर्णवामा आवेज, ए चोकस प्रकारनी अध्ययन असमर्थता इटले के विविद प्रकारना लक्षण समोनी एक अवस्था के जेमा बोलाएला के लेखित भाषाने संदेशामा वर्तित करवानी प्रक्रियामा खामी छे, चे समझवामा, बोलुवामा, वांचवामा, लखवामा, उच्चारणों मा के गानितिक गणत्रियों करवामा मुश्केली तरीके तेनी मेलेज प्रगट थाई शक्ये छे अने तेमा सम्वेदना ग्रहन संबंधी असमर्थता, वांचन असमर्थता, लेखन असमर्थता, गणन असमर्थता, गती समन्वय दोश के विकास किया वानी ब्रण्ष नों समावेश थाई छे बी, मानसिक विकासनी खामी इटले ज्ञान तंत्रना विकासनी एक अवस्था जे विशेश रिते जीवनकालना शरुवातना त्रोंवर्ष मां जुवामले छे जे व्यक्तिनी वाच्चीत करवानी, मानव संबंधोने समझवानी अने तेने अन्यों साथे जोडवानी क्षमताने प्रभावित करे छे अने महद अन्षे ते अ सामान्य के चक्कस प्रकारनी आचार के वर्तनुक साथे संकलाये छे त्री जूब, मानसिक वर्तनुक, मानसिक बिमारी एटले वैचारिक प्रक्रिया, मिजाज, ग्रहन शीलता, अभिमुखता, के याद्दास्त मां गडवत, एक संगीन अवस्था जे एकंदरे निर्णों लेवा वर्तनुक वास्तविक्ताने ओड़क्वानीक, शमता, अथवा, जीवननी सामान्य जर्वियातोंने संतोश्वानी व्यक्तिनीक ख्षमताने हानी पहुचाड़े जे, परंदु तेमा बवदिक मंदतानों समावे स्थतों नथी, जे व्यक्तिना मननी के जकडायली के अधुरा विकासनी अवस्था जे, खास करीने तेनों सामान्य थी उतरता क्रमनी बवदिक क्षमता तरीके उल्लेक करवामा आवेज, चौथू, तेनों ए, मस्थिष तंत्र नी एक दिर्ग कालीन अवस्था, जे विके, मल्टिपल स्क्लेरे लोसिस, ए नू पहलू, मल्टिपल स्क्लेरे लोसिस, इटलेके, ग्ण्यान तंतुओं मा विविद जग्याय सोजा, इटलेके, मस्तिष क तंत्र ना रोगों नी एक दाहक स्थिती, जे मा मगजना ग्ण्यान तंतुणा कोशों नी आसपास नाना ना च्छेद थवा थी, करोर रज्जूने हानी पहुँचे छे, जे माईलीन क्रिया ना अभाव तरफ दूरी जाए छे, पने एक विजा साथे, वाच्चित करवामा मगजना ग्ण्यान तंतुओं अने करोर रज्जूनी कारेक्षन ताने असर करे छे, एनू बीजू, पार्किन्सन नो रोग, एटले के शरीर मां ध्रुजारी, कमपन, स्नायो जकडाई जवा, तेमज धीमा अने अचोकस हलन्चलन ना चिन्हो साथे, मगजना ग्ण्यान तंतुओं नो एक वकर्तो जतो रोग छे, जे मुख्यत्वे शरीर ने आधार आपती ग्ण्यान ग्रंथियोनु निर्मान अटकी जवानी अने मस्तिश्कमा संक्रमन कारी डोपामाईन नी उनप होयती विस्थिती साथे संक्रायल, पाकट वैना अने आधैड़ वन्यालोकों ने असर करे छे, बी, लोहीना विकारों, पैलू, हिमोफीलिया, इटले के आनुमानशिक रोग जे सामान्य रिते फक्त पूरुषो नेज असर करे छे, पड़न्तूस्त्रियो द्वारा तेमना बाकोमा संक्रमित थाए छे, जना लक्षणों मा लोहीना सामान्य रिते गंठाई जवानी क्रिया बंध हई जाए छे, अथ्वा तेमा खामी सर जाई छे जिथी नाना बाको माते जिवलेन लक्त स्त्राव माँ परिणमी शके छे बीजू थेलसेमिया एटलेके एक आनुवान शिक्रिते प्राप्त विकारोनों समू चेनू लक्षण योग्य मात्रामा हिमोग्लोबिननों अभाव अथ्वा तेमा उनप्प छे त्रीजू सिकल रोग अर्थाग एक हिमोलिटिक विक्रुती चेना लक्षणों मा लाम्बा समय थी एनीमिया पीडा दाय परिणामों तेमज तेनी साथे जोडायल मास पेशियो ना विद प्रकार नी गुच्वन भरी स्तिती अने शरीर ना अंगोने हानी जुवा मळचे हिमोलिटिक नो संद्रभ लाल रक्त कणों ना कोशो नी आंत्रिक त्वचानों नाश अने परिणामे हिमोगलोबिन ना छुटा पडवा साथे चे पांचमों बहुविद प्रकार नी विकलांगता इटले के उपर निर्देशित करेल विकलांगताओ पईकी एक्थी वधारे बहुविद प्रकार नी विकलांगता इटले के उपर निर्देशित करेल विकलांगताओ पईकी एक्थी वधारे मा बहुविद प्रकार नी विकलांगता इटले के उपर निर्देशित करेल विकलांगताओ पईकी एक्थी वधारे मा बहुविद प्रकार नी विकलांगता अने अंधत्व चेनों अर्थ, श्रमाण, शक्ति अने द्रष्टी बन्नेनी संयुक्त खामी धरावे छे, अने तेने लिधे वाच्चीत, विकासात्मक अने शेक्षिनिक बाबतो नी तीवर समस्याओ सरजाये छे। छट्ठू, केंद्र सरकार अधिसुचित करे तेवा विजा अन्य वर्गों। अहीं, RPWD Act 2016 नी समझूती पूर्ण थाये जे। RPWD Act 2016 ने समझाववानो आ, डक्टर बाबा साहिब आमबेरकर ओपन निवसिटी नो एक नम्ब्र प्रयास छे। आपने कोईपन काईदा की ये बाबत माटे चोब धरे जरूर जणाए तो चौकस थी आपना वकील नो के अन्य तजग्नों नो संपर्क करवो। आप हाँ